तो चलिए आज के इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का स्वागत है। आज हम लोग Aladdin found the wonder lamp, wonderful lamp, जो पिछले क्लास में हम लोगों ने English टू हिंदी इसका मीनिंग और कहानी पढ़ा था, आज हम लोग इसका Question Answer एक्सरसाइज करेंगे। तो ठीक है, तो देखिए बच्चों यहाँ पे कुछ वर्ड्स मीनिंग दिए गए हैं, ये मीनिंग है, ये अपने कॉपी में जरूर नोट डाउन करिएगा और इसके सारे मीनिंग को हिंदी टू English जरूर अपने कॉपी में लिखेगा। सबसे पहले कॉपी में नोट्स हमेशा मीनिंग्स के होने चाहिए, ठीक है। इसके बाद चलिए हम अपने क्वेश्चंस में आते हैं। पहला question B point one, think and tell. Think means सोचो, एंड मीन्स और, टेल मीन्स बोलो या कहो। Answer the following questions orally, ठीक है। पहला Question, what did Aladdin, इसमें देखिए answer the following questions orally है बच्चों, मतलब या निम्नलिखित जो प्रश्न दिए गए हैं उनका उत्तर ओरली मतलब मौखिक रूप से दीजिए, लेकिन मैंने इसको लिखित रूप में लिखा हुआ है ताकि आपको, आ, इसका आंसर आप जान सके रिटर्न में कैसा है। What did Aladdin do all the day, पहला, दूसरा, तीसरा, यहाँ पे तीन क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैंने पहला क्वेश्चन लिखा है, यहाँ पे देखिए, what did Aladdin do all the day, मतलब क्वेश्चन का कि अलादीन दिन भर क्या करता था। All the day, all means दिन पूरा, ठीक है, पूरे दिन अलादीन क्या करता था। तो आंसर है all the day Aladdin played in the street with other boys. तो पूरे दिन जो है अलादीन गली में दूसरे बच्चों के साथ खेलता था। सेकेंड क्वेश्चन है why was Aladdin happy, Aladdin खुश क्यों था, ठीक है, अलादीन खुश क्यों था। तो आंसर है a wicked wizard who said that he was his uncle bought him beautiful clothes. This made him happy. एक शैतान जादूगर जिसने कहा था कि वह उसका अंकल है, मतलब वह उसका चाचा है, उसने उसके लिए बहुत सुंदर क्लोथ्स, ब्यूटीफुल क्लोथ्स, बहुत सुंदर कपड़े खरीदे थे और यही इसकी वजह से उससे खुशी हुई थी, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है बच्चों, when did the genie appear, जो जैनी थी जिन, वह कब आई थी, कब अपीयर हुई थी। तो आंसर है when Aladdin went into the hole, जब अलादीन उस गड्ढे में या उस होल में जो खुला हुआ था, अ, जमीन के अंदर, उसमें जब वो गया था, he was fearing in the dark, और उसे अंधेरे में डर लग रहा था। He shouted for help and he cried, और, अ, वह चिल्ला रहा था मदद करने के लिए और चिल्ला रहा था, और उसने चिल्लाते समय रब्ड his both hands, उसने अपने दोनों हाथों को रब किया, ऐसे ऐसे दोनों हाथों को रब किया। Then suddenly a genie appeared, तो जब उसने अपने हाथों को रब किया तो जैनी जिन जो है वह आई थी।
या आया था, ठीक है। तीसरा B point two point three, तो यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन है B point two point three. चलिए उसको बाद में करेंगे हम लोग नेक्स्ट। यहाँ पे देखिए करते B point two question, think and write, सोचिए और लिखिए, ठीक है। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है write T for true and F for false statements. T, आ, सही के लिए टी लिखना है और गलत के लिए एफ लिखना है। ट्रू मीन्स सही, फॉल्स मीन्स गलत, ठीक है। तो चलिए इसका हम लोग ट्रू फॉल्स करते हैं। पहला है Aladdin lived with his father, तो ये क्या होगा बच्चा, बच्चों फॉल्स होगा, क्योंकि अलादीन जो है वो अपनी माँ के साथ रहता था। The wizard was Aladdin uncle, no false, ये भी फॉल्स है, ठीक है। इसमें ये बताया जरूर गया है कि वो अंकल है, लेकिन एक्चुअली में सच्चाई में वह उसका अंकल नहीं था। The wizard was from China, नहीं, वह चाइना से नहीं था, ठीक है। Aladdin was lazy and did not work, हाँ अलादीन बहुत आलसी था और कोई काम नहीं करता था, यह ट्रू है। The wizard bought Aladdin a watch, ये फॉल्स है, गलत, क्योंकि उसने उसके लिए घड़ी नहीं लाई थी, उसने उसके लिए कपड़े लाए थे, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए B point two point two, tick the most appropriate option for each of the following questions. तो यहाँ पे दो क्वेश्चन दिए गए हैं बच्चों और बोल रहा है मोस्ट अप्रोप्रिएट मतलब जो सबसे सही या उपयुक्त हो, ठीक है, उस विकल्प को, ऑप्शन को, उस विकल्प को क्या करिए, टिक करिए। Why did the wizard make a fire, wizard जो है जादूगर ने आग क्यों जलाया? Because it was cold, क्योंकि ठंडी थी। Because he was tired, क्योंकि वह थक गया था। Because he wanted to cast a spell, क्योंकि वह जादू करना चाहता था। Because he wanted to cook food, क्या वह खाना बनाना चाहता था क्योंकि, तो क्या होगा इसका आंसर सी होगा। Because he wanted to cast a spell, वह जादू करना चाहता था, जादू डालना चाहता था। What did the wizard want Aladdin to get from under the stone, ठीक है, वह जादूगर अलादीन को उस जमीन के अंदर से, वो जो स्टोन था, पत्थर था, उसके अंदर से वह क्या लाना चाहता था? स्टोन, ज्वेल, रिंग, लैम्प। तो क्या लाना चाहता था विजर्ड? उसने अलादीन को क्यों अंदर भेजा था? लैंप लाने के लिए भेजा था। तो ये डी ऑप्शन सबसे सही है। चलिए अब है हमारा question B point two point three. इसमें देखिए एक दो तीन और इधर देखिए यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन है, ठीक है बच्चों, कितने क्वेश्चन है? चार क्वेश्चन। तो पहला है the wizard cast a spell twice in the story, what happened each time. तो मैं चारों क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है मैंने, चलिए इस चारों क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। तो देखिए यहाँ पे है the wizard cast a spell twice थोड़ा सा यहाँ धुंधला आ गया है, इसको हम सही करते हैं। The wizard cast a spell twice in the story, what happened each time. तो जादूगर ने दो बार जादू किया या डाला कहानी में, तो कह रहा है कि हर बार क्या हुआ। What happened means क्या हुआ, ईच टाइम हर बार, ईच टाइम हर बार क्या हुआ। तो पहला है आंसर देखिए, when the wizard casted a spell for the first time the ground shook. The ground shook, ठीक है, the ground shook, यहाँ एस एच डबल ओ के है बच्चों, ठीक है। The ground shook and a lot of noises and smoke arose, ठीक है। क्या हुआ, जमीन हिलने लगा और बहुत ज्यादा आवाज आने लगी और क्या होगा, धुआँ उठने लगा, ठीक है। All at once a hole got opened in the ground. उसके बाद एकाएक एक बड़ा सा होल, गड्ढा जो है क्या हुआ, वो खुल गया जमीन में, ग्राउंड में। And at the second time, और दूसरी बार, the big stone shut Aladdin in the hole. और दूसरी बार क्या उसने जादू किया तो क्या हुआ कि वह जो होल था, वो, वह जो होल था उसने क्या किया, अलादीन जिसमें अंदर गया था उस विजर्ड ने जब दोबारा किया तो एक स्टोन से उसको क्या किया, बंद कर दिया। क्या किया, स्टोन से क्या किया, उस होल को उसने, गड्ढे को बंद कर दिया। अलादीन उसके अंदर बंद हो गया, अंडर the ground, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है बच्चों इसका, why did the wizard get angry with Aladdin. जादूगर, अ, अलादीन से क्यों गुस्सा हो गया? एंग्री मीन्स गुस्सा। तो जादूगर अलादीन से क्यों गुस्सा हुआ? तो आंसर है the wizard was eagerly waiting for the lamp. Eagerly मतलब बहुत उत्सुकता से। तो जादूगर जो है वो बहुत उत्सुकता थे, उत-, अ, उत्सुकता से, अ, Lamp का इंतजार कर रहा था। वेटिंग मतलब इंतजार कर रहा था। He saw Aladdin coming up the steps. उसने अलादीन को सीढ़ियों से आते हुए देखा। स्टेप्स मतलब सीढ़ी, सीढ़ियों से आते हुए देखा। He asked for the lamp. उसने Lamp के बारे में पूछा। बट लेकिन Aladdin could not pull out the lamp from under his shirt as it was covered with the jewels. लेकिन अलादीन जो है वह Lamp को अपने शर्ट के अंदर से निकाल नहीं पाया क्योंकि उसके ऊपर उसने क्या किए थे, बहुत सारे ज्वेल्स मतलब बहुत सारे गहने उसने रख लिए थे Lamp के ऊपर से, Lamp के ऊपर, तो वो निकाल नहीं पाया। And because of this wizard got angry with Aladdin. और इसी वजह से विजर्ड जो था, जादूगर, वह अलादीन से गुस्सा हो गया। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है, how was Aladdin able to come out of the big hole? तो अलादीन किस तरह से उस होल से, गड्ढे से बाहर निकल पाया? तो आंसर है देखिए, Aladdin became very afraid of the dark. Aladdin बहुत ज्यादा डर गया था अंधेरे से। अफ्रेड मीन्स बच्चों डरना, ठीक है, बहुत डर गया था अंधेरे से। Being alone in the dark, alone means अकेला, जब वो अंधेरे में अकेला था, ही क्राइड, वह चिल्लाया, शाउटेड, शोर मचाया, and rubbed his hands together, और उसने अपने हाथों को इस तरह से रगड़ा, रब्ड मतलब रगड़ा, ठीक है। On rubbing the wizard's ring, और उसके हाथ में एक जादूगर की क्या थी, अंगूठी थी। तो जब वो विजर्ड का रिंग इस तरह से उसने रगड़ा, अ जेनी अपीयर, तो एक जिन आया सामने, ठीक है। The genie helped Aladdin to come out of the big hole, और उस जेनी ने अलादीन की मदद की और वह उस होल से, उस गड्ढे से बाहर आ गया, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन है बच्चों, the wizard had told Aladdin that he was, हाँ तीन क्वेश्चन हो गए ना, पहला, दूसरा, तीसरा। चलिए चौथा question, the wizard had told Aladdin that he was his uncle but this was not true, why do you think the wizard lied to Aladdin and his mother? ठीक है, तो क्वेश्चन में कह रहा है कि जादूगर जो था वह अलादीन का अंकल नहीं था, ठीक है। The wizard had told Aladdin, जादूगर वो बोलता है कि मैं तुम्हारा अंकल हूं, लेकिन बट लेकिन यह सच नहीं था, ठीक है, but this was not true, लेकिन यह सच नहीं था। Why do you think the wizard lied to Aladdin and his mother? तो इसमें कह रहा है कि तुम क्यों, आ, तुम ऐसा क्या सोचते हो कि विजर्ड ने अलादीन से क्यों झूठ बोला? लाइड मीन्स झूठ, क्यों अल्लाह विजर्ड ने अलादीन से और उसकी माँ से झूठ बोला? तो आंसर है इसका, The wizard lied to Aladdin and his mother because he wanted the wonderful lamp from under the ground and he wanted to use Aladdin for this purpose या फॉर हिज पर्पस, ठीक है। तो विजर्ड जो है वो अलादीन से उसकी माँ से इसलिए झूठ बोला क्योंकि उसे वंडरफुल Lamp, उसे एक अद्भुत चिराग चाहिए था अंडर द ग्राउंड, जमीन के अंदर से, और वह अलादीन के लिए इस, उस, और वह अलादीन को इस काम के लिए इस्तेमाल करना चाहता था। क्या करना चाहता था बच्चों? यूज, इस्तेमाल करना चाहता था, ठीक है। चलिए डी, इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, तो ये आपका B point two point three, पहला, दूसरा, तीसरा, और यहाँ पर बच्चों आपका ये चौथा क्वेश्चन हो गया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, Look at the following sentences. Following sentences को देखिए। सडनली, अचानक, the earth open, जो है वो, अ, धरती जो है, जमीन जो है वो खुल जाती है। Aladdin was outside in the sun again, ठीक है, वो जो गड्ढा है वह खुल जाता है जो अलादीन जानबूझकर बंद कर दिया था पत्थर से। अलादीन फिर से बाहर, अ, सूरज के प्रेजेंस में आ जाता है। He was happy, वह बहुत खुश होता है। And ran home quickly to his mother, और वह दौड़ के अपने माँ के पास जाता है। The word suddenly is made by adding ly to the word sudden, ठीक है। The same happens in quickly where ly is added to quick, ठीक है। Is called a suffix as it is added at the end of the word, ठीक है। तो बच्चों सडन वर्ड में जब हम ly को ऐड कर दिए तो ये सडनली बन गया, ठीक है। और उसी तरह क्विक में जब हम ये ऐड कर दिए ly तो ये क्विकली बन गया। इसको हम सफिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? सफिक्स कहते हैं। वो suddenly and quickly are adverbs, ठीक है। तो सडनली और क्विकली जो है वो एडवर्ब्स हैं। आपको पता है बच्चों वर्ब जो है वह क्रिया होती है, ठीक है। वर्ब क्या होती है? वह क्रिया होती है। और, अ, वर्ब की क्रिया की जो विशेषता बताते हैं उसे क्रिया विशेषण कहते हैं, एडवर्ब्स कहते हैं, ठीक है। तो can you think of more words which are formed in such a way, some are listed in the help box, ठीक है। ठीक है, हैप्पी से क्या बनता है बच्चों? हैप्पीली बनता है। क्या बनता है? Happily, H A double P, इसमें सिर्फ एल वाई नहीं लगेगा, इसमें I L Y लगेगा, ठीक है, हैप्पीली, ठीक है। अब है क्वाइट, क्वाइट मीन शांत, ठीक है, Q U I E T L Y, quietly, ठीक है। ब्रेवली क्या है बच्चों? ब्रेव, ब्रेव है तो क्या हो जाएगा इसका? B R A V E L Y, bravely, ठीक है। इसके बाद है सीक्रेट, ठीक है, S E C R E T L Y, secretly, ठीक है। प्रॉपर, सही ढंग से, प्रॉपरली, प्रॉपर का प्रॉपरली। जेंटल, जेंटल का जेंटली। जब ई होता है बच्चों तो उसे हम हटाकर एल वाई ऐड करते हैं, और कुछ वर्ड में वाई के हटाकर हम I L Y add करते हैं। तो ये आपका वर्ड्स हो गया। इसी तरह से बहुत सारे कुछ और भी वर्ड्स आप अपने से भी कह सकते हैं, जैसे सैड का हो जाता है बच्चों सैडली, सैड का क्या हो जाता है बच्चों? सैडली हो जाता है। जैसे सेफ होता है तो उसका आप सेफली लिख सकते हैं, ठीक है। सेफ का क्या लिख सकते हैं बच्चों? सेफली लिख सकते हैं। तो कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हम लिख सकते हैं। नेक्स्ट Question है, look at the following sentences.
निम्नलिखित वाक्यों को देखिए। Then they went for a long walk, they walked along a stony path. वो लोग एक लंबी यात्रा पे जाते हैं और वह चलते हैं कहाँ पे? स्टोनी पाथ, पथरीले रास्ते पे। तो देखिए यहाँ पे क्या लिया है, here Y has been added to the noun stone. ठीक है, क्या कह रहा है? वाई जो है बच्चों ऐड किया गया है एक स्टोन जो कि एक नाउन है, संज्ञा है। ठीक है, to make it an adjective, उसको एडजेक्टिव बनाया गया। क्या बनाया गया? विशेषण बनाया गया। ठीक है, that means full of stones. Can you think of more words where meaning changes similarly due to adding of Y? क्या तुम और भी वर्ड सोच सकते हो जिससे कि वाई ऐड करने से नाउन जो है वो बदल जाए एडजेक्टिव में। Some such words are given in the help box. Add more to the list and use some of them in your own sentence. तो कह रहा है यहाँ पे कुछ बॉक्स दी, कुछ बॉक्स में वर्ड्स दिए गए हैं, तुम उसको इसमें हमें वाई ऐड करना और कुछ अपने से भी वर्ड्स हम वाई ऐड करके लिख सकते हैं। तो जैसे ड्रीम, ठीक है, ड्रीम का मतलब होता है सपना, तो यह हो गया ड्रीमी। हेयर, हेयर का हेयरी, वाई ऐड किया हमने, ठीक है। स्टॉर्म, स्टॉर्म का क्या हो जाएगा बच्चों? स्टॉर्मी। नीड, नीड का क्या हो जाएगा? नीडी। बोन, बोन का क्या हो जाएगा? बोनी। लेकिन बोन में जब हम बोनी लिखेंगे तो ई हटा के वाई लिखेंगे, बोनी, ठीक है। Crunch, C R U N C H Y, crunchy. और कुछ वर्ड भी हम बच्चों लिख सकते हैं, जैसे क्लाउड, क्लाउड मतलब होता है बादल, तो क्लाउडी, ठीक है, क्लाउडी। सन्नी, ठीक है, क्लाउडी, सन्नी, ठीक है। ग्रीड, ग्रीडी। तो इस तरह के वर्ड्स जो हैं हम वाई ऐड करके लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, look at the following sentences. I shall buy you some beautiful clothes. Here shall is use for making promise. यहाँ पर शैल का मतलब है बच्चों क्या होता है? प्रॉमिस, किसी चीज के लिए प्रॉमिस करना। शैल का मतलब होता है करना या करूंगा, करूंगी। Now rewrite the sentences given below, substituting promise in the sentences. Also make other necessary changes in the sentence. The first one has been done for you. तो यहाँ पे कह रहा है प्रॉमिस्ड की जगह आपको शैल लिखना है, और अगर सेंटेंस में भी कुछ अगर बदलाव करने हो ग्रामेटिकली तो हमें इसमें ग्रामेटिकली उसमें चेंजेस करना है। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, he has promised to help me, ठीक है, तो प्रॉमिस्ड, प्रॉमिस्ड है, उसने मुझसे वादा किया कि वो मेरा मदद करेगा, प्रॉमिस्ड, ठीक है, तो हैज प्रॉमिस्ड है, तो हैज प्रॉमिस्ड की जगह क्या लिखेंगे बच्चों हम? Shall, he shall help me. दूसरा है he promises to help me. देखिए यहाँ बच्चों हैज प्रॉमिस्ड था और यहाँ प्रॉमिसेस है, तो जब प्रॉमिसेस होगा और हैज नहीं होगा तो हम किस तरह से सेंटेंस बनाएंगे देखिए। She has promised, uh, He promises to help me, ठीक है, तो यहाँ पे आंसर होगा he shall be helping me, इसका ये करेक्ट होगा। यहाँ पे प्रोमिसेस की जगह हम बी हेल्पिंग करेंगे, ये ग्रामेटिकली ये सही है, ठीक है। दूसरा है she has promised to reconsider the matter, has promised होगा तो सिर्फ शैल लगेगा बच्चों, और प्रोमिसेस टू होगा तो यहाँ पे बी और हेल्प में आईएनजी लगेगा, ठीक है। तो he has promised to reconsider the matter, has promise की जगह shall, she shall reconsider the matter. They have promised to invite the chief minister, has promised, they shall invite the chief minister, ठीक है। ई है the headmaster promises to improve sports facilities. देखिए यहाँ पे, यहाँ प्रोमिसेस टू था तो क्या करने, करना पड़ा, हमें क्या लगाना पड़ता है, बी और हेल्प में आईएनजी। ठीक उसी तरह यहाँ भी प्रोमिसेस टू है, क्या है बच्चों, प्रोमिसेस टू। तो यहाँ पे the headmaster shall be improving sports facilities, improve में आईएनजी लगेगा, ठीक है, और बी लगेगा। जिस तरह से ये वाला वर्ड और ये वाले सेंटेंस में सेम है, और इस तरह के वर्ड सेंटेंस में शैल लगेगा सिर्फ, ठीक है। तो ये हो गया आपका डी क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका एफ। तो देखिए यहाँ पे डी क्वेश्चन हो गया आपका। अब है आपका, अ, E question, tell your partner what makes this story interesting to you. तो ये डिस्कस करना है अपने दोस्त से कि आपको यह स्टोरी क्यों इंटरेस्टिंग लगी, तो ये डिस्कस करना है, तो आप अपने फ्रेंड से डिस्कस कर सकते हैं। F composition, let us assume that the story of Aladdin has not ended yet. तो ये कह रहा है कि मान लो, अज्यूम मतलब मान लो, मान लो कि कहानी जो है अलादीन की वह खत्म नहीं होती है। Continue the story to your liking and give it a different end in about 5 sentences. तो कह रहा है तुम इस कहानी को और आगे बढ़ाओ और एक अलग अलग कहानी इसका अंत करो, एक अलग अंत करो, ठीक है। और 5 सेंटेंस इसके बारे में अपने आगे, आगे की कहानी के बारे में आपको लिखना है। जितनी किताब में कहानी दी है उसके अलावा आप अपने मन से कहानी बनाकर लिख सकते हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर अपने मन से बनाने की बात है, तो यहाँ हर बच्चे का अलग-अलग कहानी का अंत हो सकता है। तो एक अंत क्या हो सकता है यहाँ मैंने दिया है, आप इसका दूसरा अंत भी अपने तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आगे कहानी के देखिए क्या होता है कि अलादीन जो है वो गड्ढे से निकल जाता है और दौड़कर अपनी माँ के पास जाता है। Aladdin told his mother about the magical ring and about the genie. Aladdin दौड़कर जाता है अपनी माँ के पास और उसको मैजिकल जादुई अंगूठी के बारे में और जेनी के बारे में अपनी माँ को वह बताता है। His mother was surprised, उसकी माँ बहुत आश्चर्यचकित होती है। She demanded for the genie, और वह जेनी के लिए डिमांड करती है।
आ, कहती है कि कहाँ है जेनी, बताओ मुझे, दिखाओ। Aladdin once again rub the ring on his fingers. Aladdin क्या करता है, फिर से अपने हाथों को अंगूठी में पहने हुए को उसको रब करता है, रगड़ता है। Once again rub the ring on his and then Genie appeared, और फिर जेनी आ जाता है। एंड सेड, और जेनी कहता है, what do you want, तुम क्या चाहते हो, my master, मेरे मालिक। मास्टर का मतलब यहाँ मालिक। This time Aladdin demanded a cycle for him, और इस बार वह साइकिल माँगता है किससे, जेनी से। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि जेनी ने अलादीन को फिर साइकिल दे दिया। तो यहाँ आप अपना स्टोरी अपने हिसाब से लिख सकते हैं। मैंने ये छोटी सी स्टोरी आगे की लिखी है। अब है बच्चों यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया है, if you were given a ring which can grant you your wishes, what would you wish for, list your wishes here. कह रहा है कि अगर तुम्हें वह अंगूठी जादुई दी जाए और तुम्हें कहा जाए कि तुम अपनी इच्छा को मांगो या इच्छा क्या तुम्हारी इच्छा है, तो उस इच्छा को तुम यहाँ पे लिखो। तो देखिए बच्चों, कुछ क्वेश्चंस कैसे होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, अलग-अलग बच्चों के लिए सारे क्वेश्चंस अलग होंगे, ये क्वेश्चन सेम नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये कह रहा है कि अगर तुम्हें अंगूठी दी जाए तो तुम क्या करोगे, तुम्हारी क्या इच्छा होगी, तुम क्या मांगोगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा है, if I were given such a ring, अगर मुझे इस तरह की कोई अंगूठी मिलती है, I would wish, मैं ये आ, इच्छा करूँगी that everyone in this world be happy and rich, कि हर आदमी इस जग दुनिया में खुश रहे और रिच रहे, उसके पास पैसा हो और वह खुश हो। पीस वुड एग्जिस्ट एवरीवेयर, और हर जगह शांति हो। तो आप कुछ भी लिख सकते हैं कि अगर आपकी विश हो तो आपको एक अच्छा घर चाहिए या गाड़ी चाहिए या आपको अच्छे कपड़े चाहिए या आपको खिलौने चाहिए या जो भी आप अपनी विश को यहाँ लिख सकते हैं। ठीक है, तो लास्ट क्वेश्चन अब है बच्चों, सारा क्वेश्चन आपका ये एंड हो गया। यहाँ पे देखिए दिया हुआ है translate the passage into Hindi, यहाँ पे एक पैसेज दिया हुआ है, इसे आपको हिंदी में लिखना है। तो चलिए इसको हम, अ, शुरू करते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पे देखिए बच्चों पैसेज है और यहाँ पर ये इसका मीनिंग है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए पैसेज है, long long ago in Arabia there lived a poor boy whose name was Aladdin. ठीक है, तो बहुत समय पहले अरब देश में अलादीन नाम एक लड़का रहता था। ठीक है, इसके बाद है he lived in a small house with his mother. ठीक है, वह एक छोटे घर में अपनी माँ के साथ रहता था, वे बहुत गरीब था। ठीक है, फिर है उसके बाद he was lazy and did not like to work at all. ठीक है, वह बहुत आलसी था और काम करना उसको बिल्कुल पसंद नहीं था। ठीक है, यहाँ पे ये वाली लाइन इस किताब में नहीं है। वह बहुत आलसी था और काम करना उसको बिल्कुल पसंद नहीं था। फिर नेक्स्ट लाइन है बच्चों, he used to spend his time playing in the street with other boys. ठीक है, तो यहाँ पे इसका हिंदी होगा, वह अपना समय गली में दूसरे बच्चों के साथ खेलने में व्यतीत करता था। तो हमारा आज का ये एक्सरसाइज जो है आपका अलादीन खत्म होता है। यहाँ पे एच देखिए एक्टिविटी है। Draw the picture of a lamp in the box below and name its part. यहाँ पे आपको लैम्प की पिक्चर बनानी है। आप लैम्प की कोई भी पिक्चर बना सकते हैं और उसे डिफरेंट उसके नेम को लिखना है। तो यहाँ पर मैंने आपको ये एक्सरसाइज पूरा करा दिया। यहाँ का पूरा आपका exercise Aladdin found the wonderful lamp. तो ये हमारी एक्सरसाइज पूरी हो गई। नेक्स्ट चैप्टर है बच्चों the peacock our national bird. हम लोग नेक्स्ट वीडियो क्लास में इसको शुरू करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए और ये वीडियो जो है अपने दोस्तों को और अपने क्लासमेट्स को जरूर शेयर करिए।